हेलो दोस्तों, मैं हूं अनूप और आप सब लोग देख रहे हैं global conflict. दोस्तों, सोमवार के दिन Sipri मतलब Stockholm International Peace Research Institute के तरफ से एक report पब्लिश किया गया, जहां पे बताया गया है कि India अब दुनिया का तीसरा सबसे बड़ा डिफेंस एक्सपेंडिचर में शामिल हो चुका है। मतलब India के defence budget अब दुनिया में सिर्फ दो देशों का ही पीछे है। इस लिस्ट में जहाँ पे एक नंबर पे अमेरिका का नाम रखा गया है, वहीं पे दो नंबर पे China का नाम रखा गया है। और साथ ही साथ ये भी बताया गया है कि पहली बार India इस लिस्ट के तीसरे नंबर पे आया है और पहली बार ऐसा हुआ कि दो एशियाई देश एक साथ टॉप थ्री में हैं। दोस्तों, इस report के कुछ डिटेल में अगर जाए तो आपको पता चलेगा, report में बताया गया है कि 2018 के तुलना में 2019 में India के defence budget करीबन 6.8% बढ़ा था और इतना बढ़ोतरी के साथ India का टोटल defence budget करीबन इकहत्तर दशमलव एक बिलियन डॉलर था, जिसके पीछे कारण को दर्शाते हुए बताया गया है कि India का ऐसा दो पड़ोसी है जिसके मंसूबा हमेशा से India को लेके खतरनाक तरीन रहता है और इन दोनों देशों को एक साथ काउंटर करने के लिए ही India को मजबूरन अपने defence budget को इतना हद तक बढ़ाना पड़ रहा है। report के मुताबिक 2019 में टोटल वर्ल्ड का defence budget करीबन 1917 बिलियन डॉलर था और ये बीते 30 सालों के defence budget के तुलना में सबसे ज्यादा है। report में ये भी दर्शाया गया है कि 2018 के तुलना में 2019 में ग्लोबल defence budget में करीबन 3.6% का बढ़ोतरी हुआ है, जबकि इस टोटल बजट में से करीबन बासठ परसेंट बजट सिर्फ पांच देशों का बजट है। India के defence budget को देखे तो बीते 30 सालों में इसमें करीबन दो सौ उनसठ प्रतिशत बढ़ोतरी हुआ है, जबकि बीते 10 सालों में ये बढ़ोतरी करीबन सैंतीस प्रतिशत का रहा। जीडीपी के लिहाज पे देखे तो 2010 से 2019 के बीच में India के defence budget जीडीपी के टोटल खर्चे के तुलना में करीबन 0.3% घटा है। 2010 में जहां पे India द्वारा टोटल जीडीपी का 2.7% डिफेंस के ऊपर खर्चा किया जाता था, वहीं पे 2019 में ये खर्चा करीबन 2.4% है। मतलब India अभी भी defence budget को सबसे ज्यादा प्रायोरिटी नहीं दे रहा है, जबकि ऐसे बहुत सारा देश है जो India के तुलना में इकोनॉमिकली बहुत वीक है, फिर भी 4 से 5% तक अपने defence budget के ऊपर खर्चा करता है, जबकि उन देशों में डिफेंस के अलावा भी ऐसे बहुत सारा सेक्टर है जिसमें बहुत भारी इन्वेस्टमेंट का जरूरत है, जैसे कि मेडिकल और एजुकेशन सेक्टर। जबकि India में इन सेक्टरों को डिफेंस सेक्टर से ज्यादा प्रायोरिटी दिया जाता है, इसीलिए India का defence budget जीडीपी का सिर्फ 2.4% है, जबकि India के इकोनॉमी और टोटल फॉरेक्स रिजर्व को अगर देखें तो ये बजट India के लिए काफी छोटा है। करीबन 1.4 मिलियन सर्विंग पर्सनल और डिफेंस मॉडर्नाइजेशन को ही आगे बढ़ाने के लिए India के तरफ से इतना बड़ा बजट को रखा गया था और इस बजट के तहत India द्वारा हेलीकॉप्टर, फाइटर एयरक्राफ्ट, वॉरशिप और कुछ अन्य हथियारों को भी खरीदा गया। दोस्तों, ग्लोबल जीडीपी और defence budget को अगर कंपेयर करें तो ग्लोबल defence budget करीबन ग्लोबल जीडीपी का 2.2% है। मतलब India करीब करीब उतना ही खर्चा कर रहा है जो पूरा दुनिया कर रहा है। वहीं पे इस लिस्ट में सबसे ऊपर जो देश है उसका टोटल defence budget को देखे तो ये पहले 10 देशों के एकत्रित defence budget के बराबर है। मतलब अमेरिका के defence budget करीबन 732 बिलियन डॉलर है, जो टोटल ग्लोबल defence budget के करीबन 38% है। जबकि दूसरे नंबर पे स्थान लिया हुआ देश मतलब China का टोटल defence budget करीबन दो सौ बिलियन डॉलर है, जो ग्लोबल defence budget के करीबन 14 परसेंट है। 2018 के तुलना में China का defence budget में 2019 में करीबन पाँच दशमलव एक प्रतिशत बढ़ोतरी हुआ है, जबकि 2010 से लेकर 2019 मतलब बीते नौ सालों में ये बढ़ोतरी करीबन पचासी प्रतिशत था। बीते 25 सालों में China का मिलिट्री एक्सपेंडिचर कई सौ गुना बढ़ा है और यही कारण है जो India को अपना defence budget को बढ़ाने के लिए मजबूर कर रहा है। दोस्तों, आप सबको पता ही होगा कि China कभी भी India को लेकर कोई भी फ्रेंडली जेस्चर नहीं दिखाता है, जबकि China का मंसूबा भी India को लेकर किसी तरीके से फ्रेंडली मंसूबा नहीं कहा जा सकता है। China आए दिन भारत के क्षेत्र के ऊपर अपना अधिकार जमाने का कोशिश करता है और इंडियन ओशन के अंदर भी अपना पैर को फैला रहा है, जबकि China के साथ साथ Pakistan भी भारत को परेशान करने के लिए कोई भी मौका नहीं छोड़ता। Pakistan के defence budget को देखे तो 2010 से लेकर 2019 के बीच में Pakistan द्वारा defence budget को करीबन 70 प्रतिशत बढ़ाया गया है, जबकि India का ये बढ़ोतरी सिर्फ़ सैंतीस प्रतिशत है, जबकि China का ये बढ़ोतरी करीबन पचासी प्रतिशत है। वहीं पे Pakistan जैसे गरीब देशों की तरफ़ से, जहां पे पहले 2010 में defence budget के ऊपर अपने जीडीपी का 3.4 परसेंट इस्तेमाल किया जाता था, वहीं पे 2019 में ये बढ़ के करीबन 4 प्रतिशत तक आ गया है, जबकि 2010 के तुलना में 2019 में Pakistan का इकोनॉमी कई गुना घटा है और Pakistan का जीडीपी ग्रोथ रेट भी कई गुना घटा है। इवन Pakistan में भूखमरी और गरीबी भी कई हज़ार गुना बढ़ा है, फिर भी Pakistan की तरफ़ से अपने अवाम के पैसा एजुकेशन और हेल्थ सेक्टर में नहीं बल्कि मिलिट्री एक्सपेंडिचर के ऊपर इस्तेमाल किया जा रहा है और इसके पीछे एक ही मंसूबा है और वो है कैसे भारत को नुकसान पहुँचाया जाए। तो दोस्तों, आप लोगों को क्या लगता है कि भारत का जो मिलिट्री एक्सपेंडिचर है वो सही है कि भारत को इसे और आगे बढ़ाना चाहिए? कमेंट करके ज़रूर बताइए और साथ ही साथ वीडियो कैसा लगा ज़रूर बताइएगा। और ऐसे ही वीडियो को देखने के लिए मुझे इंस्टाग्राम, ट्विटर और फेसबुक में सपोर्ट कीजिए। और अगर आप लोगों को ये वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा और सब्सक्रिप्शन बटन के सामने बना हुआ बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए और मेरा वीडियो देखिए सबसे पहले। जय हिंद।